प्लिस ने उसके खिलाब धार्मिक भावनाओं भावनाऊ है को भड़काने का मुकर्मा दर्ज कर उसे गृपतार कर लिया बजरंदल से जुड़े युवक का आरोप था कि वहाँ जाती सूचक लिखे जूतों को बेच रहा था हाला कि युवक और उसके परिजन लगातार में नते करते रहें कि उसे इस बात की बिल्कुल जानकारी नहीं थी और ना उसने जाती सूचक लिखे जूतों को बनाया था बावजूद पुलिस ने किसी की एक न सुनी और मुस्लिम युवक को गृपतार कर जेल भेल सिया खरिदने के लिए गया तो उसने देखा कि जूतों पर जाती सूचक शब्द लिखे हुए हैं इस पर विशाल ने दुकांदार से जाती सूचक शब्द लिखे जूतों की बिक्री बंद करने को कहा लेकिन नासिर ने ऐसा करने से मना कर दिया बाद में विशाल नाम के युवक ने गुलावटी कोतवाली में नासिर और जूता बनाने वाली कंपनी के खिलाब एफायार दर्ज करा दी मामले में घटना का एक वीडियो भी वाइरल हुआ है वाइरल वीडियो में कुछ लोग दुकंदार से कह रहे हैं कि जब आपको पता था कि जूते के सोल पर जाती सूचक शब्द लिखे हैं तो जूतों को हटा देना चाहिए था इस बात पर दुकंदार का दर्ग था कि जूता उसने नहीं बनाया और नहीं उससे पता था कि जूते पर जाती सूचक शब्द लिखे हुए हैं मांगा गया तो जूता उसने डिमांड पर दिया गया वो एक किसी पढ़ियंतर के तहत रचा जा रहा है डिमांड पर जूते बेके जा रहे हैं और उससे हमने मांगने के बावजूद डिमांड पर जूते दिये उनने और जब उसके उसे लेका गए ठाने में बंद करवाया पर उसके चार जोड़ी जूते बरामद किये गए अंजाने में जाती सुचक शब्द लिखे जूते बेचने पर दुकांदाल नासिर के खिलाप हुई कारवाई के बाद उसके परिजनों का रो रो कर भुरा हाल हो गया है परिजन सिस्टम से सवाल कर रहे हैं कि आखिर उनके बेटे की खता क्या थी नासिर के पिता सलीम ने बताया कि उसने विवादित जूतों को नहीं बनाया और नहीं उसे जानकारी थी कि जूतों में किसी की भावनाओं को भड़काने वाले शब्दों का इस्तेमाल किया गया पर उसी सलीम ने भी नासिर के पिता की बात को सही बताया है एक जाति का नाम लिखा हुआ जूता बेचने के अमामला सामने आने के बात पुलन सहर पुलिस ने अपने टूइटर हैंडल पर लौ एंड आउडर का हवाला देते हुए नासिर को ग्रपतार करने की बात कहिए एस्पी ने भी घटना पर बयान देते हुए कारवाई का दावा किया है पुलिस ने बजरंग दल के संक्ठन से जुड़े इवा की शिकायत पर नासिर को ग्रपतार कर जेल तो जरूर भेज दिया लेकिन जन्पत के किसी भी पुलिस अथकारी से इस सवाल का जवाब नहीं मिल सका कि जूते कहा और किस ने बनाया सतवीर सिंग जन्मत निउस बुलंद शहर